हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि PowerPoint में किस तरह से आप 3D मॉडल्स बना सकते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल हम bacteria का ले रहे हैं जिसका हम बेसिक स्ट्रक्चर रेप्लिकेट करने की कोशिश करेंगे, बट सेम जो कॉन्सेप्ट है उसका यूज़ करके आप किसी और तरह का स्कीमेटिक भी बना सकते हैं। ठीक है, तो पहले लेते हैं एक ब्लैंक स्लाइड ताकि आप आराम से ड्रॉ कर सकें चीज़ों को। इंसर्ट पे जाएं, शेप्स पे जाएं और जो फ्लो चार्ट है उसमें एक टर्मिनेटर नाम की शेप है, आप उसे लीजिए क्योंकि हमें यहाँ पे वो शेप चाहिए एज अ बेस। ठीक है, तो उसको यहाँ पे आपने ड्रॉ कर दिया। अब अगर आप डायमेंशन से सेटिस्फाइड नहीं है तो शेप फॉर्मेट में जाके आप हाइट एंड विड्थ चेंज कर सकते हैं। जो एक आउटर रेक्टेंगल आपको नज़र आ रहा है उसमें वो चेंजेस होंगे। तो यहाँ पे टेन और एटीन जो है वो मुझे रेक्टेंगल सही लग रहा है तो मैं उसे यहाँ पे फिक्स कर देती हूँ। ठीक है, तो ये हो गई बेसिक शेप, इसी को हम कंटिन्यू करेंगे। आप इसे सिलेक्ट करें, शेप इफेक्ट्स में जाके आप थ्री डी में जा सकते हैं, नहीं तो एक ये जो छोटा सा एरो है उस पर क्लिक कीजिए, यहाँ से आपको थ्री डी ऑप्शंस मिल जाएंगे। अब यहाँ पे हमें फिक्स करना है कि कौन सा थ्री डी एंगल आपको चाहिए, रोटेशन, पैरेलल या पर्सपेक्टिव। जैसे अगर आप ये वाला सिलेक्ट करेंगे तो बहुत ज़्यादा फ्लैट हो जाएगा और आप जो इसके पार्ट्स हैं वो ज़्यादा लेबल नहीं कर पाएंगे। आप वर्टिकल ले सकते हैं, डिपेंड्स कि आप क्रॉस सेक्शन दिखाना चाहते हैं। मैं यहाँ पे ये थर्ड ऑप्शन चूज़ कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे लेबलिंग के लिए भी ऑप्शन मिलेगा और अगर मैं कुछ डेप्थ दे रही हूँ तो वो भी नज़र आएगी। बट इट डिपेंड्स कि आप मॉडल का कौन सा एंगल कट दिखाना चाहते हैं। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया। अब थ्री डी फॉर्मेट में आपके पास दो चीज़ें हैं, एक टॉप में चेंजेस करने की, एक बॉटम में चेंजेस करने की। अब जैसे अगर आप टॉप पे जाते हैं तो यहाँ पे मैंने सेकंड ऑप्शन लिया है। वहाँ पे जो एक आइकन आपको दिखा उसमें आपको नज़र आएगा कि इसमें टॉप में थोड़ा सा डेप्थ आएगा। तो वो देखने के लिए आप विड्थ की वैल्यू बढ़ाएं तो आपको दिखेगा एक थोड़ा सा डेप्थ नज़र आ रहा है, वो और नज़र आएगा जब आप हाइट इंक्रीज़ करेंगे। ठीक है, लेकिन जैसे आपको ये ब्लैक शेड आ रहा है तो आप आउटलाइन हटा दीजिए, और अगर आपको और डेप्थ चाहिए तो आप हाइट और विड्थ इंक्रीज़ कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पे ये वाला जो चेंज है इसमें कर्वेचर बहुत अच्छा है, ठीक है, मुझे पसंद आया था। लेकिन हमारे पास कुछ और ऑप्शंस भी हैं जिनका यूज़ करके आप जो इनर साइड है उसको और एनहांस कर सकते हैं, जिसमें सेकेंड रो का सेकेंड ऑप्शन भी एक है, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है जिसमें आप साइटोप्लाज्म को और थ्री डी इफेक्ट दे सकते हैं। इससे क्या होगा, जो एजेस हैं वो बहुत शार्प हो जाएंगे, और जो फोर्थ ऑप्शन है उसमें एजेस थोड़े मोटे रहेंगे। बस इतना ही डिफरेंस है, बाकी शेप ऑलमोस्ट सेम है, एजिंग में थोड़ा सा अंतर है। मुझे ये वाला पसंद आया था जो सबसे पहले हमने लिया था, तो उसी को हम लोग यहाँ पे फाइनल करेंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा बेसिक शेप यहाँ पे तैयार। आ, इसका एक कॉपी बना लेते हैं। अब हम bacteria के आ, बाकी लेयर्स बनाएंगे ताकि थोड़ा समझ में आए कि ये कौन सा पार्ट है। तो पहले आप कलर चूज़ कर लीजिए। मैं यहाँ पे चूज़ नहीं कर पाई तो सोचा डार्क कलर ले लेते हैं क्योंकि डार्क अच्छा ही दिखता है स्कीमेटिक्स में। तो इसीलिए I go for maroon ठीक है तो यहाँ पे मरून मेरी चॉइस है। और मरून लेने से क्या हो रहा है या डार्क कलर लेने से क्या हो रहा है कि आपका ये जो थ्री डी में शाइन है वो बहुत अच्छा नज़र आ रहा था मुझे। तो मैंने इसे यहाँ पे फाइनल कर दिया। अब आते हैं जो हमने डुप्लीकेट बनाया था। अब सारे इफेक्ट्स यहाँ पे हमें हटा देने हैं। तो पहले हमने आउटलाइन हटाई थी, अब हम आउटलाइन सिलेक्ट करेंगे। कोई भी कलर, लाइट डार्क, कैसा भी कलर आप ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आउटलाइन हटाई है, शेप फिल हमें नो फिल करना है, पहले थी अब नहीं करनी है। और रोटेशन हम हटा देंगे, नो रोटेशन। ये सब हम इस पॉइंट पे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो आपका एंगल सेट हुआ है या जो पर्सपेक्टिव आपने लिया है, जो डायमेंशंस लिए हैं, वो बिल्कुल चेंज नहीं होंगे। तो इस वजह से हम लोग उसका डुप्लीकेट बना के इसे कर रहे हैं, वापस से ड्रॉ नहीं कर रहे हैं। अब हमें इसकी जो आउटलाइन है वो इंक्रीज़ अगर करनी है तो आप मोर आउटलाइंस में जाके विड्थ को बढ़ा सकते हैं। आप सेवन के आसपास कुछ भी रख दीजिए, अच्छा लगेगा वो। और जितना ज़्यादा उतना आप लेबलिंग का जो एरिया है उसे इंक्रीज़ कर देंगे। अब देखिए मैं क्या बना रही हूँ, पहले मैंने इनर लेयर बनाया है जो है साइटोप्लाज्म वाला, जो मरून कलर का है। उसके बाद मैं सेकेंड लेयर बना रही हूँ जो आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी हो सकता है, ठीक है। आ, मतलब जितने भी आपके अलग अलग टाइप्स ऑफ bacteria हैं तो उनके ये लेबलिंग चेंज होंगे, but just for the fact कि मैं इनर आउट अप्रोच ले रही हूँ। मैं आउटसाइड जो वॉल है, कैप्सूल है, वो एकदम लास्ट में बनाने वाली हूँ। तो अब क्या करना है, ये दोनों सेम साइज़ के थे और हमने कुछ विड्थ दी है जो आउटलाइन है उसको, तो हमें इसे थोड़ा एडजस्ट करना है। तो एडजस्ट करने के लिए आप कीबोर्ड के जो कीज़ हैं अप डाउन एरोज़, उनका यूज़ कीजिए। अब अगर दो लेयर हैं, जैसे एक सेल मेम्ब्रेन हो गई, फिर एक सेल वॉल दिखानी है आपको, तो उसी का एक कॉपी बना लीजिए। और जो अब वापस से आपने पेस्ट किए सेम साइज़ है, तो पहले तो हम इसका कलर चेंज करेंगे ताकि हमें नज़र आए, ठीक है। तो अब यहाँ पे कलर का चेंज करने के बाद आपको इसके डायमेंशंस चेंज करने हैं इस तरह से कि वो उसका येलो के बाहर रहे। अभी क्या है, ऑलमोस्ट सेम साइज़ है क्योंकि वो उसका कॉपी है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी विड्थ इंक्रीज़ करी है, थोड़ी सी हाइट इंक्रीज़ करी है उसी रेक्टेंगल की, बट देखिए शेप में कोई चेंजेस नहीं लेके आ रही हूँ मैं, जो एस्पेक्ट रेशियो है वो ऑलमोस्ट सेम है। और फिर हमने यहाँ पे इसे ये कलर चूज़ किया, बट ऑब्वियसली मैंने कुछ प्री प्लान नहीं किया था यहाँ पे। तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कलर की चॉइस में, <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे कलर्स ट्राई किए, but I think first choice is always a good choice. तो I again go with जो हमने शुरू में जो मस्टर्ड कलर लिया था उसी के साथ हम लोग कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपकी सेल वॉल भी बन गई है और जो उसके अंदर का से प्लाज्मा मेम्ब्रेन वो भी बन गया है और एक रीजन भी तैयार हो गया है जो थ्री डी है। अब इसे पूरा थ्री डी बनाने के लिए अब जो फोर्थ लेयर होगी यानी कैप्सूल, वो मुझे थ्री डी में चाहिए।
तो यहाँ पे जो हमारा एक और जो स्लाइड था जो हमने चेंज किया था, इसमें हम वापस से वो चीज़ें ऐड करेंगे। जैसे कलर फिल हमने ऐड करना है, आउटलाइन हटानी है। तो जो फर्स्ट टाइम हमने किया था, हमने टॉप में चेंजेस किए थे। इस बार हम लोग बॉटम साइड में चेंजेस करेंगे क्योंकि हमें कैप्सूल का जोन चाहिए। तो बॉटम में हम लोगों ने यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है उसे चूज़ किया है। उससे क्या होगा, नीचे आपको एक कर्व नज़र आएगा। जैसे अभी हाइट बढ़ा दी आप सत्तर अस्सी के आसपास रख दीजिए एंड विड्थ को भी आप इंक्रीज़ कीजिए। तो देखिए नीचे से ना राउंड शेप होती जा रही है। जैसे जैसे आप विड्थ बढ़ाएंगे तो वो और राउंड होता जाएगा। तो जो कैप्सूल वाला जो इफ़ेक्ट है वो यहाँ पे आएगा क्योंकि साइड में आपको एक शाइन नज़र आ रही है जिससे वो इफ़ेक्ट आता है। ठीक है, तो ये जो एकदम आउटर वाली जो लेयर है वो ये होगी। तो ऑब्वियसली इसके ऊपर अगर आप चाहें तो यहीं पे एक एज दे सकते हैं। जैसे हमने फर्स्ट वाली शेप के साथ तीन ऑप्शंस देखे थे, तो यहाँ पे आप उन तीनों को चेक कर सकते हैं। आप चाहें तो इस तरह से शाइनी एज ला सकते हैं जो हमारा स्टार्टिंग वाला था, या फिर आप एक शार्प एज भी रख सकते हैं, या फिर नहीं भी रख सकते। जैसे मान लीजिए आपके पास दो ही लेयर हैं तो येलो वाली जो लेयर है उसे आप फाइनल कर दीजिए। तो लेट्स असेंबल। तो यहाँ पे पूरी शेप को आप सिलेक्ट कीजिए, कॉपी कीजिए और ये जो हमने शेप बनाई है इसके ऊपर पेस्ट कर दीजिए। अब डायमेंशंस ऑब्वियसली उनके हमारे ज़्यादा हो चुके हैं, तो ये जो हमने लास्ट शेप बनाई है इसके डायमेंशंस भी हमें इंक्रीज़ करने पड़ेंगे। तो नॉर्मल एडजस्ट करना है आपको, जैसे बाकी येलो और ऑरेंजिश उसमें जिस तरह से हमने हाइट एंड विड्थ को चेंज करके एडजस्ट किया था, बिल्कुल उसी तरह से आप एडजस्ट करें। तो यहाँ पे मैं कोई नंबर्स इसलिए नहीं दे पा रही हूँ क्योंकि मेरे दिमाग में एक स्कीमेटिक है और लेयर्स मुझे पता है कि मुझे क्या-क्या वॉल्स बनानी है और कहाँ-कहाँ मुझे लेबल करना है। ठीक है, तो अब वो इफ़ेक्ट मुझे सामने नज़र आना चाहिए, फिर चाहे कितने भी एडजस्टमेंट्स यहाँ पे मुझे करने पड़े। ठीक है, तो इसलिए अब मेरे जो मैंने देखा था स्कीमेटिक, उसमें एक साइटोप्लाज्म था तो वो सेंटर वाला मरून हो गया। फिर उसके बाद एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन था जो मैंने येलो रखा है। फिर उसके बाद एक सेल वॉल था जो मैंने मस्टर्ड कलर में रखा है, और लास्ट में एक कैप्सूल था तो जो मैंने वापस से मरून कलर में किया है। तो ये हो गया, मैंने इन सबको ओवरलैप कर दिया है। तो अभी ये बिल्कुल ग्रुप नहीं है, किसी भी लेयर को आप मूव करेंगे तो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएगी। और ये हो गया मेरी तरफ से एक आउटर या बेसिक स्कीमेटिक। ठीक है, अब हमें इसमें चीज़ें ऐड करनी है। इस पूरे इसको, क्योंकि अब ये ग्रुप नहीं है तो मैंने इसे ग्रुप किया, कॉपी किया। अब पेस्ट करते टाइम मैं पेस्ट एज पिक्चर करती हूँ, तो उससे क्या होता है, मुझे अगर कुछ चेंजेस करने हैं तो मैं वापस से पिछले स्लाइड में जाती हूँ और फिर वहाँ पे चेंजेस करती हूँ।
इससे मुझे तो पता नहीं क्यों मुझे ये आदत हो गई है करने की, तो इसीलिए हर स्टेप की मेरे स्लाइड डुप्लीकेट होती है। तो उससे क्या है कि किसी भी स्लाइड में अगर चेंज करना है तो I can go back, मुझे कंट्रोल जेड या अंडू नहीं करना पड़ता, बस इतना ही है। बाकी आप ग्रुप भी कर सकते हैं उसको। ओके, तो अब मुझे बनाना है टेल, तो मैं लाइंस में जाऊंगी और अगर आप फ्री हैंड अच्छा कर लेते हैं तो आप फ्री हैंड भी कर सकते हैं, नहीं तो कोई शेप भी ले सकते हैं। ऐसी कोई शेप है नहीं स्पेसिफिकली, तो हम फ्री हैंड ही बनाएंगे। जाते वक्त तो कर्व बहुत अच्छा बना, वापस आते टाइम बहुत उबड़ खाबड़ हो गया, तो आप थोड़ा और टाइम स्पेंड करके इसे ठीक कर सकते हैं। बट टेल मैंने यहाँ पे उसी कलर की रखी है जिस कलर का मेरा कैप्सूल था, बाकी आप कोई और कलर भी ले सकते हैं। इसकी विड्थ बढ़ा सकते हैं, जैसे एंड में बहुत ज़्यादा शार्प हो गया तो। बट जो आपका थ्री डी फॉर्मेट है वो बिल्कुल वैसा ही रहेगा। सेम पर्सपेक्टिव लीजिए जैसा आपने पहले लिया था। फिर उसके बाद आपको इसे राउंड करना है, तो राउंड का तो अभी तक चमक ही गया कि हमें फर्स्ट ऑप्शन लेना है टॉप एंड बॉटम में, और आप विड्थ बढ़ा दीजिए और हाइट बढ़ा दीजिए। उससे क्या है कि एक थ्री डी इफेक्ट और एक थ्री डी शाइन यहाँ पे ऐड हो जाती है। ठीक है, इसके बाद आप इसे प्लेस कीजिए जो भी पोजीशन पे आपको इसे प्लेस करना है, एंड इसे सेंड टू बैक कर दीजिए। अब PowerPoint में भी लेयर फॉर्मेट होता है, बट बट वो इतना लेबल्ड नहीं है, जैसे बाकी सॉफ्टवेयर्स में वो लेबल्ड है, बट यहाँ पे भी फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड होता है। तो आप इसे सेंड टू बैक कर दीजिए। और ये जिगजैग बिल्कुल दिख नहीं रहा था पर्सपेक्टिव की वजह से, तो मैंने थोड़ा रेक्टेंगल का विड्थ बढ़ा दिया था कि टेल जैसा थोड़ा नज़र आए। और अगर आपको लग रहा है कि थ्री डी दिख नहीं रहा है तो आप जूम कर दीजिए। जूम करने के बाद आप विड्थ को राउंड करते रहिए, जो इफेक्ट है वो मिल ना जाए। लेकिन यहाँ पे अगेन कोई फिक्स्ड वैल्यू नहीं है, it's all in your imagination and completely customizable. अब मुझे बनाना है डीएनए स्ट्रक्चर, तो इसके लिए तो बहुत ईजी है, आप लाइन लीजिए एंड जुग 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 कैसे भी आप नूडल्स बना दीजिए यहाँ पे। इसके लिए पहले हम इसे कलर देंगे। अब येलो मरून इतना अच्छा चल रहा है तो मैंने सोचा इसी को कंटिन्यू करते हैं, और येलो कलर मैंने दिया है, विड्थ इंक्रीज़ कर दी है। फ़िलहाल ये देखिए टू डी है, देखने में भी टू डी लग रहा है, लेकिन जैसे ही आप थ्री डी में जाएंगे और सिर्फ बस एक वो चूज़ कर लीजिए टॉप में क्या चेंज करना है, ऑटोमेटिकली शेडो आ जाएगी, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वो थ्री डी बन ही जाएगा। लेकिन जैसे मैंने यहाँ साइज़ रिड्यूस किया तो कुछ ये जो है लाइंस मर्ज हो गए, तो फिर मैंने सोचा कि विड्थ कम कर देते हैं, तो फिर मैंने एकदम इंटरमीडिएट सा फोर, फोर एंड हाफ यहाँ पे रख दिया है। तो ये बन गया मेरा सेंट्रल स्ट्रक्चर। अब जैसे आपको कुछ पार्ट्स भी बनाने हैं, कुछ भी हो सकता है, राइ-, राइबोसोम्स हो सकते हैं या फिर कोई भी कंपोनेंट आपको बनाना है, तो कुछ नहीं है, आप एक शेप चूज़ कीजिए, फिर आप उसके थ्री डी में जाइए, उसको जो पर्सपेक्टिव देना है वैसा पर्सपेक्टिव दीजिए, फिर उसके बाद आप थ्री डी फॉर्मेट में उसका टॉप एंड बॉटम चेंज कीजिए। यहाँ पे मैंने कुछ चेंज नहीं किया, बस उसका टॉप सिलेक्ट करने से ही वो राउंड हो गया और फिर बॉटम सिलेक्ट करने से वो भी राउंड हो गया। ये जो ब्लैक लाइन आ रही है ये आउटलाइन की वजह से है, तो वापस से शेप आउटलाइन में जाके नो आउटलाइन कर दीजिए तो वो चली जाएगी। तो ये जो शेप बनाई है ये ऑटोमेटिकली बन गई है, जैसे कोई कंपोनेंट है वैसा कुछ, ठीक है। तो अब इसके मैं बहुत सारे कॉपीज़ बना देती हूँ, अज्यूमिंग कि ये बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं हमारे इस सेल के। तो ऑब्वियसली हो सकता है आपको कलर चेंज करना पड़े। उस शेप को आप सिलेक्ट करें, शेप फॉर्मेट में जाएं, शेप फिल में जाएं और जो भी कलर आपको देना है वो कलर दीजिए। अ, सिर्फ कलर ही नहीं, आप ये जो शेप है इसका साइज़ भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। उससे क्या है कि अगर कोई हेट्रोजेनिटी है तो वो आप यहाँ पे दिखा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने बना दिए मल्टीपल कॉपीज़। अब इससे लग रहा है कि हाँ ये जो स्ट्रक्चर है इसमें बहुत ज़्यादा कंपोनेंट्स हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपके पास हमेशा सर्कल ही आपको डिपिक्ट करना हो। हो सकता है कि आपको कोई और शेप भी दिखानी हो। तो बस कुछ नहीं, शेप्स में जाइए, कोई भी आप फॉर्मेट ले लीजिए। अब तो हमने लाइंस भी देख ली हैं, हमने सर्कल भी देखा है और हमने फ्लो चार्ट वाला फर्स्ट शेप भी देखा है। किसी को भी आप आराम से थ्री डी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमारे जो कैप्सूल्स होते हैं ना, उसमें से एक प्रोट्रूशन मैंने हर bacteria के डायग्राम में देखा है। जैसे यहाँ पे बेसिक शेप्स में जाके मैंने ये शेप ले ली है, अ, इसे ड्रॉ किया। पहले स्ट्रेट लाइन होती है, फिर जहाँ पे आप क्लिक करते हैं एंड then mouse move करते हैं तो वहाँ से कर्व आ जाता है उसमें। तो ये इस तरह से एक कर्व बन गया है। और, अ, शेप फिल में जाके अब इसका कलर तो वही रखना था मुझे जो कैप्सूल का कलर है, तो अगेन मरून। अ, इसकी विड्थ आप बढ़ा दीजिए क्योंकि इतना, अ, थिन अच्छा नहीं दिखेगा। अगर आप चाहें तो आप ना अलग-अलग टाइप के लाइंस भी ले सकते हैं। जैसे ये डबल लाइन किया, अ, आप कोई भी कंपाउंड टाइप ले सकते हैं। उसकी जब विड्थ बढ़ाएंगे ना तो आपको अलग सी लाइंस, जैसे दो लाइनें एक साथ दिख रही हैं, तो, अ, उस तरह से अच्छे से स्कीमेटिक में आप उसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद, अ, हमें इसे पोजीशन करना है और इसे रीसाइज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसे स्मॉल कर दिया, बट I think यहाँ पे ये जो वाइट गैप है वो मुझे अच्छा नहीं लगा, तो मैंने वापस से जाके इसे फ्लैट टाइप कर दिया और अब ये हो गई ये एक बेसिक लाइन जिसकी विड्थ बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो वो भी अच्छी नहीं लग रही क्योंकि टेल से ज़्यादा विड्थ है उसकी, तो वो भी थोड़ा मुझे मेंटेन करना है, तो मैंने इसकी विड्थ थोड़ी कम कर दी है यहाँ पे। अब कुछ नहीं है, ये जो शेप है आप इसकी बहुत सारी कॉपीज़ बनाइए, ठीक है, और चारों तरफ उन्हें रख दीजिए और इस तरफ तो सामने रहेंगे, जैसे जैसे हम पीछे जाएंगे वैसे वैसे उसे सेंड टू बैक करना है। और ये जो शेप्स हैं ये एक जैसी नहीं दिखनी चाहिए, तो उसके लिए आप इन्हें रोटेट कर दीजिए। ये जो राउंड, अ, जो आता है शेप के ऊपर, इसे क्लिक करके रोटेट कर दीजिए और, अ, send to back and send to front कीजिए। तो ये सब, अब ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो गई थी तो मैंने इसकी स्पीड यहाँ बढ़ा दी है, बट I think आप, अ, थोड़ा स्लो करके देखेंगे तो दिख जाएगा कि जो स्टेप्स हैं उसमें बेसिकली सिर्फ कॉपी पेस्ट किया है, जो पीछे की तरफ हैं उनको सेंड टू बैक किया है ताकि आपको सेल का जो कैप्सूल वाला रीजन है वो नज़र आए, अदरवाइज़ वो फ्रंट में है और उन्हें रोटेट किया है ताकि वो थोड़े से एक दूसरे से अलग दिखें। आप चाहें तो दो तीन तरह की लाइंस बना सकते हैं ताकि इस तरह से ये थोड़ा सा अजीब दिख रहा है ऐसा ना दिखे, बट हाँ, कॉन्सेप्ट यही रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया मेरी तरफ से, अ, एक बेसिक स्ट्रक्चर जिसमें है, डीएनए मॉलिक्यूल्स, एक साइटोप्लाज्म, दो तीन लेयर्स, एंड में कैप्सूल, टेल और जो ये bacteria का फ्लैजिला या ये जो है ये बना दिए है मैंने यहाँ पे। अब ये जो वीडियो था ये एक क्वेश्चन या कमेंट की तरह मुझे आया था, how to make a three D model, तो मैंने इसे अटेम्प्ट किया है। बट अगर मुझे इसे वापस बनाना रहा तो शायद कलर्स थोड़े बेटर होंगे और <laughs> ये जो एंड में मैंने फ्लैजिला बनाया ना, इसकी शेप कुछ तो अलग रहेगी, ठीक है। तो अब जो लास्ट स्टेप है वो है इसे सेव करना। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि पूरे इसको कंट्रोल ए, फिर राइट क्लिक या फिर कंट्रोल सी, ठीक है, कॉपी करें एंड पेस्ट एज पिक्चर कर दें, जैसे मैंने पहले किया था वैसे ही, और फिर इसे सेव एज पिक्चर कर दी। तो जहाँ पे भी आपको डेस्कटॉप पे इसे सेव करना है वो सेव हो जाएगी, अगर लेबल्ड है तो वो भी आ जाएगा, और फिर उसके बाद ये रिसाइज़ हो जाएगी। तो जैसा मैंने कहा कि स्कीमेटिक्स में बहुत छोटे साइज़ का होता है हमारा फिगर, तो छोटे मोटे अगर कुछ कम कमाबीसी रह गई तो वो कवर अप हो जाती है, बट नहीं हुई तो ऑब्वियसली अगर कॉन्सेप्ट पता है तो you can definitely do the changes, ठीक है। तो बस इस वीडियो में हमारी तरफ से इतना ही। कोई भी स्पेसिफिक डिज़ाइन अगर आपको चाहिए, अगर वो PowerPoint में बन सकता है तो I will definitely give it a try, तो आप उसे कमेंट कर सकते हैं। And all the best for your presentation and keep exploring PowerPoint. Bye bye.